नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका अपना सचिन चौहान आपके अपने YouTube channel Apni Mitti में आपका स्वागत करता हूं। किसान साथियों, जैसा कि आप देख रहे हैं एक पापुलर का खेत, इसी साल लगे हुए पापुलर के पेड़ फरवरी के महीने में। आज की वीडियो बड़ी ही महत्वपूर्ण होने वाली है उन किसान भाइयों के लिए जो पापुलर के पेड़ लगाना चाहते हैं या लगाते हैं, लेकिन पापुलर के साथ गन्ने की फसल नहीं उगा पाते किसी भी कारणवश, चाहे वो मज़दूरों की कमी हो, मज़दूरी महंगी पड़ती हो, इस वजह से। तो आज की वीडियो उन किसान आज की वीडियो उन किसान भाइयों के लिए ख़ास क्यों है जो पापुलर के साथ गन्ने की फसल नहीं उगाना चाहते, तो दूसरी कौन सी फसल वो पापुलर के साथ ले सकते हैं। जैसे कि आप खेत में देख रहे हैं, ये इस तरीके से लाइन निकालकर चर बनाकर गोभी गोभी की फसल उगाई हुई है। अभी गोभी लगनी शुरू नहीं हुई, लेकिन हाँ गोभी के जो पौधे हैं वो काफ़ी अच्छा आकार ले चुके हैं, काफ़ी बड़े हो गए और बड़ी जल्दी कुछ दिनों के बाद इस खेत में गोभी लगने वाली है, फल आने वाला है इनके ऊपर। तो किसान साथियों, इसका तरीका आप देख सकते हैं, पेड़ से पेड़ की दूरी, लाइन से लाइन की दूरी, एक उचित गैप रखा गया है जैसे कि आप देख रहे हैं। और एक अच्छा और उचित गैप रखने के बाद ही आप पापुलर के खेत में इस तरह की गोभी की फसल या कोई दूसरी सह फसल ले सकते हैं। ये एक सब्जी वाली फसल है किसान साथियों, ये एक ऐसी फसल है जिसमें किसान भाई हर रोज़ कमाई कर सकते हैं, हर रोज़, क्योंकि आगे सर्दियाँ आने वाली है और सर्दियों में गोभी की बड़ी खपत होती है, गोभी बहुत लगती है, खाई जाती है, घर घर में यूज़ होती है। इसलिए जिस भी किसान भाई ने उगाई है बड़ी समझदारी से काम लिया है। पापुलर के पेड़ भी उग गए, पापुलर के पेड़ भी तैयार हो रहे हैं और साथ ही साथ गोभी की फसल, और फसल भी वो जिससे हर रोज़ कमाई होगी, हर रोज़ इनकम होगी और बड़ा अच्छा रेट मिल जाता है स्टार्टिंग में जब सर्दियों की शुरुआत होती है गोभी का। तो हर रोज़ की कमाई का एक ये जरिया है, साधन है। और दूसरा साथ ही साथ पापुलर के जो पेड़ हैं वो भी तैयार हो रहे हैं। और साथ ही मैं आपको नज़दीक से दिखाना चाहूँगा, ये आप देख सकते हैं किसान भाई ने गोभी के साथ साथ साइड में जो जगह बची हुई है यहाँ पर पालक की बिजाई भी की हुई है। साथ ही साथ किसान भाई को पालक की भी फसल यहाँ से वो ले सकते हैं, पालक का भी वो लाभ उठा सकते हैं। तो किसान साथियों, पॉपुलर किसानों की पहली पसंद क्यों है, ये एक ऐसी फसल क्यों है जो कभी घाटे में नहीं जाती? क्योंकि आपकी एक फसल तो ऑलरेडी खेत में खड़ी रहती है, पापुलर तो है ही है, साथ में जैसे इसमें गोभी उगाई हुई है, गोभी के बाद कोई और फसल उगाएंगे, मान लीजिए गेहूं उगाएंगे तो गेहूं भी उगेगी, लेकिन पापुलर तो रहेगा ही रहेगा। तो इसे कहते हैं दोहरा लाभ, डबल कमाई। तो किसान साथियों, आप भी ऐसा कर सकते हैं, थोड़ा सा जानकारी ले लें आप, बड़ा इसके बारे में थोड़ा सा कहीं से महत्वपूर्ण बातें जानकर आप भी इस तरीके से पॉपुलर के पेड़ लगाकर उनके बीच में गोभी की फसल उगा सकते हैं। लेकिन यहाँ एक बात महत्वपूर्ण है किसान साथियों, मैं रिपीट कर देता हूँ, लाइन से लाइन के बीच का गैप और पेड़ से पेड़ के बीच का गैप उचित दूरी रखें ताकि खेत में अच्छे से धूप लगे, हवा निकले। जैसा कि आप खेत में देख रहे हैं इस समय, मैं चारों तरफ से कवर करके दिखाना चाहूँगा, पूरे के पूरे खेत में अच्छे से धूप लग रही है और चारों तरफ से हवा भी लग रही है। धूप और हवा अगर खेत में ठीक ढंग से आएगी जाएगी तो आप पॉपुलर के खेत के बीच में दूसरी सह फसल, बड़ी अच्छी फसल ले सकते हैं, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और साथ ही साथ किसान साथियों, आपकी पॉपुलर की फसल उगी रही है, तैयार हो ही रही है। अब जो भी आप खुराक इसमें डालते होंगे खेत में या पानी देते हैं, वो साथ साथ इसका लाभ पॉपुलर के पेड़ को भी मिलता रहता है। जो भी आप पानी दे रहे हैं फसल में, इसमें गोभी में, या खाद वगैरह जो भी डालेंगे या स्प्रे वगैरह करेंगे तो उससे आपके पॉपुलर के पेड़ भी सुरक्षित रहेंगे, उन्हें भी खुराक खाद पानी मिलता रहेगा। तो एक तीर से दो निशाने, इस प्रकार आप दोहरा लाभ कमा सकते हैं। तो किसान साथियों, आज की जो जानकारी आपको बताई गई है कि पॉपुलर के साथ दूसरी सह फसल जैसे गोभी आप कैसे लगा सकते हैं, ऐसे लाइन निकाल कर चर बनाकर उनके ऊपर आप लगा सकते हैं। तो ये जानकारी, ये वीडियो आपको कैसी लगी किसान साथियों, वीडियो को देखने के बाद आप लाइक कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जो नए साथी हमारे वीडियो से जुड़े हैं उनसे कहना चाहूँगा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।